हेलो नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? सो I hope कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया से होंगे। तो दोस्तों आज कई दिन के बाद मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ। दरअसल कई दिन से ना कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, मन नहीं कर रहा था कि कोई वीडियो मैं बनाऊँ, थोड़ा तबीयत भी नहीं ठीक था, तो आज मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ। तो चलते हैं किचन में और मैं यहाँ पे ये रख दे रही हूँ आलू उबलने के लिए। आज ना बाहर थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ है और हमारे यहाँ पहली बार आज मौसम चेंज हुआ है। मतलब आज थोड़ा ऐसा लग रहा है कि बस पसीना नहीं हो रहा है, हालांकि बारिश नहीं हो रही है, हल्की हल्की सी बारिश हुई है थोड़ी थोड़ी बीच बीच में, आ, लेकिन बहुत अच्छी बारिश नहीं हुई, बस मौसम चेंज हो गया है। तो बच्चे कई दिन से कह रहे थे कुछ अलग बनाने के लिए, अब उनका मन था बाटी चोखा खाने का। तो बाटी चोखा जब थोड़ा मौसम नरम होता है तभी अच्छा लगता है। तो हमने कहा चलो भाई आज कुछ बाटी चोखा ही बना लेते हैं। और मैं किचन का वीडियो भी नहीं शूट कर पा रही थी और ब्लॉग भी नहीं शूट कर रहे थे, थोड़ा सा मैं डिस्टर्ब थी इसी वजह से। आ, तो अभी फ़िलहाल हमने आलू रख दिए हैं उबलने के लिए और गए थे हम मार्केट, मार्केट से ले आए टमाटर और बैगन वगैरह और सत्तू लाए थे। तो टमाटर बहुत ज़्यादा महंगा है हमारे यहाँ, पचास रुपये का एक पाव है, यानी दो सौ रुपये किलो टमाटर है। तो आलू उबल गया है तो हम सोच रहे हैं थोड़ा बैगन और टमाटर को भून लें। तो बैगन टमाटर मैं गैस पे नहीं भून रही हूँ, गांव से हमने कुछ उपले वगैरह ला के रखे थे, तो मैं उपले पर ही आलू आ, मतलब टमाटर और बैगन को भूनूंगी। तो यहाँ आग जला लेते हैं और बैगन टमाटर को यहाँ आग पर मैं भून लेती हूँ। बैगन टमाटर ऐसे आग पे भून लेते हैं ना तो उसका टेस्ट बढ़िया आता है। मैंने कभी गैस पे बैगन टमाटर नहीं भुने हैं, अभी तक नहीं भुने हैं। तो उस पर भूनने के लिए कुछ व्यवस्था मुझे करना होगा, जब वो जाली वगैरह लाना होगा तभी मैं इस पर भून पाऊँगी, तो वो है नहीं अभी। तो मैंने यहाँ पे आग जला रही हूँ, आग जल भी नहीं रहा है, तो अभी आग जला लेते हैं और यहाँ पे मैं बैगन और टमाटर को अच्छे से भून लेती हूँ।
जो बाटी हम बनाएंगे, बाटी तो मैं सत्तू वाला बनाऊंगी, लेकिन उसको ना मैं वो फ्राई करके बनाऊंगी। तो ज़्यादा ईंधन है नहीं, इस वजह से मैं फ्राई करके बाटी बनाऊंगी। तो बैगन टमाटर भून लेंगे तो उसके बाद फिर चलेंगे तो फटाफट से बाटी बनाएंगे। तो लीजिए दोस्तों, जैसे तैसे करके हमने बैगन तो देखिए अच्छे से भून लिए हैं और अभी टमाटर तो नहीं भुना है, तो टमाटर को ऐसे ही मैं ना आग में ढक दे रही हूँ और इसको ऐसे ही ढक देंगे और ये धीरे धीरे इधर पकेगा, तब तक हम बाकी की और तैयारियाँ करते हैं। और इस वक्त जो है देखिए शाम का टाइम है, शाम को सात बज रहा है और आज मैं वीडियो शाम को रात को शूट कर रही हूँ। बिल्कुल अंधेरा हो गया है हमारे यहाँ, तो रात का ये मेरा समझ लीजिए डिनर ही है। तो चलते हैं फटाफट से सत्तू के लिए तैयारी कर लेते हैं, मतलब बाटी में जो हम सत्तू भरेंगे। तो सत्तू का मसाला तैयार करने के लिए उसमें देखिए हम ना लहसुन, प्याज, अदरक और मिर्च, धनिया वगैरह काट ले रहे हैं महीन महीन। तो प्याज तो हमने काट लिए हैं और लहसुन वगैरह को भी महीन महीन काट के तैयार कर लेते हैं। सत्तू का जो मसाला ये वाला तैयार होता है ना, ये बहुत अच्छा लगता है। तो बाटी या इससे पूड़ी वगैरह भी बनाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। पराठे वगैरह अक्सर करके मैं सत्तू के पराठे वगैरह बना देती हूँ वो बच्चों के टिफ़िन के लिए, और आसान भी होता है और अच्छा भी लगता है। तो उसके लिए मैं ये सब्जियाँ फटाफट से कट कर ले रही हूँ।
और ये जो सत्तू हम लिए हैं ये हल्दीराम का लिए हैं, चने का सत्तू है। और चने का सत्तू जैसे मान लीजिए आपके पास अगर चना है तो आप उसको भून लीजिए अच्छे से और उसके बाद उसको पीस लीजिए, तो ऐसे भी चने के सत्तू तैयार हो जाएंगे। हमारे यहाँ जो चना होती है ना उसको अच्छे से हम लोग भून नहीं पाते हैं, तो इसलिए मुझे सत्तू तो मार्केट से ही ख़रीदना होता है। तो हम सत्तू मार्केट से ख़रीद के ले आए थे। अब इसको चलते हैं फटाफट से तैयार कर लेते हैं, काफ़ी लेट हो रहा है। तो सत्तू में जो है हमने जो सब चीज़ें महीन महीन काट के रखे हैं, अदरक, मिर्च, लहसुन, धनिया, प्याज वगैरह, तो ये सब पहले तो इसमें हम डाल दे देंगे। और इसके बाद फिर इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो मसालों में हम डालेंगे सबसे पहले देखिए अजवाइन। तो अजवाइन को बढ़िया से थोड़ा हाथ में मसल के डालेंगे, इससे अजवाइन की जो खुशबू होती है ना आ, मसलने से वो खुल के आती है। तो अजवाइन डाल देते हैं। उसके बाद फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और उसके बाद फिर डालेंगे अमचूर पाउडर और फिर लाल मिर्च पाउडर। हालांकि हमने तीखे के लिए हरी मिर्च डाल दिए हैं। और इसके बाद फिर इसमें डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक और फिर इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा अचार का मसाला। आम का अचार है मेरे पास इस वक्त, तो मैं उसका मसाला डालूँगी। वैसे तो इसमें लाल मिर्च के मसाले डाले जाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन अगर इस तरह आम के अचार भी हैं उसका मसाला वगैरह है तो थोड़ा डाल दीजिए, ये बहुत ही बढ़िया लगने लगता है। और उसके बाद फिर इसमें डालिए सरसों का तेल। तो घर का सरसों का तेल है तो इसमें सरसों का तेल डाल देंगे और उसके बाद फिर इसे खूब बढ़िया से आ, मिक्स करके तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह से हमारा सत्तू वाला मसाला तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए मसाला तैयार हो गया है। तो फटाफट से अब हम बाटी भी भर के तैयार कर लेते हैं। तो आटे की लोई तोड़ेंगे और उसे कटोरी का शेप देंगे और उसमें अच्छे से सत्तू भर के हम पैक कर देंगे। तो इस तरह से भरी भरी एकदम से बाटी रहती है तो अच्छी लगती है। तो इसी तरह से देखिए हम चल रहे हैं फटाफट से सारी बाटियाँ भर के पहले तैयार कर लेते हैं। अभी हमें चोखा बनाना है, तो चोखे के लिए आलू टमाटर वगैरह सब भून गया है, तो उसको अभी मैं ये बाटी जब बना लूँगी तब मैं चोखा बनाऊँगी लास्ट में। तो अभी फ़िलहाल जो है सभी बाटियाँ हम भर के तैयार कर लेते हैं।
तो इस तरह से देखिए सभी बाटियाँ हम बनाएंगे। देखिए ये एक बाटी तैयार हो गया है, तो इसको थाली में रखते हैं और इसी तरीके से देखिए सभी बाटियाँ हम बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने सारी बाटियाँ बना लिए हैं। तो जो बाटियाँ हम बना लिए हैं तो इनको डायरेक्ट फ्राई नहीं करेंगे, पहले ना हम इसको देखिए पानी रख दिए हैं यहाँ उबलने के लिए। तो इसको पानी में लगभग चार पाँच मिनट हम उबालेंगे, तो इससे हमारी बाटी जो है अच्छे से सीख जाती है अंदर तक और उसके बाद फिर इसे हम फ्राई करेंगे। तो पहले हम पानी में सब डाल देते हैं उबलते हुए, कच्चे पानी में नहीं डालना है। जब पानी उबलने लगे तभी इसमें हम डालेंगे, नहीं तो हमारी जो बाटियाँ आपस में चिपक के ख़राब हो जाएंगी। तो जब पानी उबलेगा तो इसमें बाटी डालेंगे तो बाटी आपस में चिपकेगी नहीं और ये अच्छे से अंदर से बाटी सीख जाएगा और आटा कच्चा नहीं रहता है। तो इसलिए इसको चलिए हम रख देते हैं चार पाँच मिनट के लिए उबलने के लिए। तो सभी बाटियाँ हमने इसमें डाल दी हैं उबलने के लिए और अब फटाफट से बनाएंगे हम चोखा। तो बैगन और टमाटर को हमने देखिए छील लिए हैं बढ़िया से और अब आलू भी सब छील लेते हैं। तो आलू तो हमने कुकर में उबाल दिए थे, आलू बढ़िया से हो गया है। तो सबको जो है फटाफट से पहले छील के तैयार कर लेते हैं।
तो चलिए आलू को छील लेते हैं, लेकिन एक बात बताएं कि चाहे कितनों भी बढ़िया बना लें, लेकिन गांव वाली फीलिंग नहीं आती है। जो हम गांव पे बनाते थे भून कर चोखा और बाटी, वो वाला तो बात ही कुछ और है। अब लेकिन क्या किया जाए, जैसा रहन सहन जहाँ जैसा भाई है हर जगह उस हिसाब से भाई चलना पड़ता है, क्या करें। अब तो यही अच्छा लगता है।
तो चोखा बनाने के लिए देखिए हमने ना आलू बैंगन टमाटर तो छील लिए थे, तो इसमें सेम वही अदरक लहसुन मिर्च और प्याज को बारीक बारीक काट लिए थे, धनिया भी हरा बारीक बारीक काट लिए हैं। तो इसमें हम सारी चीज़ें देखिए काट के डाल रहे हैं। चोखा में ना सब चीज़ काट के महीन महीन डालिए और कच्चा डालिए, बहुत ही बढ़िया लगता है ये वाला चोखा। तो हमने इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दिए और फिर डालते हैं सरसों का तेल, कच्चा तेल डालते हैं, कच्चे तेल से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आपको बता दें घर का तेल है ना, तो किसी चीज़ में भी बनाने में हम लोग हिचकते नहीं हैं कच्चा तेल यूज़ करने में, वो बहुत अच्छा लगता है। जो मार्केट का तेल है उसमें एक अजीब तरह की स्मेल और झाग आती है, जबकि आप लोग देखते हैं कि कई साल से मुझे आ, मेरे घर का सरसों का तेल होता है, हमें कभी भी तेल में झाग नहीं होता हमारे घर के सरसों के तेल में। वो पता नहीं क्या केमिकल डाल के सरसों के तेल में इतना झाग पैदा कर देते हैं। वो हम लोग से ना तो उसकी सब्ज़ी अच्छी लगती है, ना ही हम लोग उसे कच्चा खाते हैं कभी भी। तो घर का तेल है तो ऐसे ही हम लोग डाल के बनाते हैं। तो फ़िलहाल चोखा तो देखिए बन गया है और ये चोखा बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है, टेस्टी। तो इस तरह से मैंने चोखा बना लिए हैं और अब चलते हैं बाटी को भी फटाफट से चेक कर लेते हैं। काफ़ी लेट हो रहा है, बच्चे जो है अब मांग रहे हैं, उनसे कंट्रोल नहीं हो रहा है। जब घर में कुछ अलग इस तरीके से बनाओ ना तो सब उतावले हो जाते हैं खाने के लिए भी। तो फ़िलहाल अभी चेक कर लेते हैं।
तो ये बाटी भी हमने लगभग पाँच छः मिनट उबाले हैं। तो बाटी अच्छे से देखिए उबल गया है और अब इसे हम इसमें से पानी से कर लेंगे अलग। तो बस थोड़ी देर के लिए इसे हम अलग रखेंगे ताकि इसका जो पानी ऊपर लगा हुआ है ना ये सूख जाए। इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए अन्नू भी आ गई है अपनी पढ़ाई पूरी करके। अब अन्नू को लग गया भूख और इस वक्त रात के नौ बज गए हैं। मुझे बनाने में लगभग दो घंटे तो लग ही गए हैं जब से मैं लगी हूँ। तो अभी तो हमें इसे फ्राई करना है। तो हम तो देखिए डाल दिए हैं इसको सरसों के तेल में फ्राई कर रहे हैं। रिफाइंड में नहीं फ्राई करेंगे, सरसों के तेल में फ्राई करेंगे। तो इसे सरसों के तेल में मैं तल ले रही हूँ। बहुत अच्छा लगता है ऐसे जब इसे आप तल के खाइए। और ये वाला ना बाटी दो से तीन दिन चलता भी है। बस इसमें आप ना प्याज और लहसुन ये ना डालिए तो ये दो तीन दिन तक चल जाता है, जल्दी ख़राब नहीं होता है। प्याज लहसुन डालने का से क्या होता है कि इसमें अगर ज़्यादा दिन तक रखेंगे तो फिर स्मेल पैदा हो जाती है तो अच्छा नहीं लगता, ख़राब हो जा, होने का मतलब ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो जब आपको दो तीन दिन के लिए बनाना है, कहीं बाहर वगैरह अगर मान लीजिए जाना है, तब आप इसमें प्याज और लहसुन ना डालिए, बाकी सारी चीज़ें आप डाल सकते हैं। और तुरंत खानी है, आठ, दस, बारह घंटे, चौबीस घंटे के लिए रख के खानी है तो प्याज लहसुन डालिए, बहुत अच्छा लगता है, खाइए, ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से देखिए हम फ्राई कर लिए हैं और बाकी की बाटियाँ जो है फ्राई कर रहे हैं। बच्चे आ गए हैं तो उनको खाने के लिए भी चाहिए, तो मैं गर्मा गर्म उनके लिए निकाल भी दे रही हूँ। अच्छा, बाटी चोखा बनाते बनाते ना बहुत ज़्यादा गर्मी होने लगी थी तो हम चले गए थे नहाने और हम नहा के आ भी गए हैं। तो फ़िलहाल हमारी बाटी लगभग सब बन गया है, तो ये लास्ट है। तो अभी फ़िलहाल सबको निकाल लेते हैं खाना और हम भी अपने लिए निकाल लेते हैं और चलते हैं फिर सभी लोग बैठ के अब खाना खाते हैं और आपसे मिलेंगे फिर अब नेक्स्ट ब्लॉग में। अभी मेरा कुछ मन नहीं कर रहा है वीडियो बनाने का, तो फ़िलहाल आज की वीडियो आप लोग हमें कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा और रेसिपी कैसी लगी। तो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर लीजिए और चैनल पे नए हैं तो फिर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, टेक केयर। आप लोग अपना ख्याल रखिए, जहाँ भी रहिए स्वस्थ रहिए, खूब अच्छे से रहिए। Bye, good night.